Welcome to my channel Shiv cooking queen. मेरा नाम है शिवानी। हे गाइस, कैसे हैं आप सब? सो गाइस, रक्षाबंधन आ रहा है, लेकिन हमारे पास टाइम नहीं है कि हम घर पे मिठाइयाँ बना सकें, पर हमें घर पे बनानी भी है क्योंकि कोरोना चल रहा है। तो गाइस, आप ये रेसिपी ट्राई कीजिए, बहुत ही ज़्यादा सिंपल एंड ईजी है गुलाब जामुन की रेसिपी। गुलाब जामुन किसको नहीं पसंद, हम सबको पसंद है, है ना? अगर आपको भी गुलाब जामुन पसंद है तो प्लीज़ ये रेसिपी ज़रूर ट्राई कीजिएगा, बहुत ही ज़्यादा जल्दी बन जाती है। लेकिन उससे पहले अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर देना, बाजू में जो बेल आइकन है उसे भी हिट कर देना। तो चलो वीडियो को शुरू करते हैं। यहाँ पे मैंने ना एक पतीला लिया है, पतीला मतलब आप डेगची बोल सकते हैं। तो इस पे ना मैंने दो कप, दो कप नहीं, दो ग्लास मैंने पानी डाला है। हमें यहाँ पे बनानी है चाशनी, तो हम यहाँ पे शक्कर की चाशनी बना रहे हैं। तो यहाँ पे मैंने ना दो ग्लास पानी ले लिया है और हमने अब गैस को ऑन कर दिया है। अब हमें इसे तब तक पकाना है जब तक जो पानी है अच्छे से गर्म ना हो जाए। हल्का पानी यहाँ पे गर्म हो चुका था, तो मैंने यहाँ पे दो कटोरी भर के यहाँ पे मैंने चीनी डाल दी। मीठा कम ज़्यादा आप अपने हिसाब से कर सकते हैं, पर मैंने यहाँ पे दो कटोरी चीनी डाली है। कटोरी का जो साइज़ था वो थोड़ा सा छोटा था, तो आप अपने अकॉर्डिंगली मेजरमेंट करके प्लीज़ डाल लीजिएगा। उसके बाद मैंने यहाँ पे Gits का ना रेडीमेड पाउडर यहाँ पे यूज़ कर रही हूँ। गाइज़, ये इतना ज़्यादा टेस्टी था ना, मुझे, मैं आपको बता नहीं सकती, बहुत यमी टेस्ट आया था इसके गुलाब जामुन का। यहाँ आप देख सकते हैं कि जो हमने पानी उबालने के लिए डाला था वो पानी अच्छे से उबल चुका है। अब मैं यहाँ पे ऐड कर रही हूँ सैफ़्रॉन। आप चाहें तो फूड कलर भी ऐड कर सकते हैं, पर थोड़ा अगर हम इसे हेल्दी वे में लेके जाएं तो यहाँ पे मैं सैफ़्रॉन यूज़ कर रही हूँ। इससे देखो दो फ़ायदे होंगे, पहला तो टेस्ट भी बहुत अच्छा आएगा और दूसरा कलर भी बहुत अच्छा आएगा। तो अगर लेकिन आपके पास अगर सैफ़्रॉन नहीं है तो आप यहाँ पे येलो कलर का फूड कलर भी यूज़ कर सकते हैं। उसके बाद मैंने ना यहाँ पे आधा चम्मच करीबन मैंने यहाँ पे डाला है इलायची पाउडर। अगर आपके पास इलायची पाउडर नहीं है तो आप यहाँ पे जो इलायची है उसको कूट के भी डाल सकते हैं। इनको अच्छे से अपन ने मिक्स कर लिया। अभी मैंने जो गैस है ना उसकी फ्लेम मैंने बिल्कुल मद्धी रखी है, कम रखी है। जब ये सारी चीज़ें हम डाल देंगे उसके बाद हम इसे पाँच मिनट तक और अच्छे से पकने देंगे, ताकि जितना भी इलायची का फ्लेवर है और सैफरॉन का फ्लेवर है ना वो हमारी चाशनी में अच्छे से आ जाए। तो हम इसे पाँच मिनट तक ऐसे ही उबलने के लिए रख देंगे। अब मैं यहाँ पे ओपन कर रही हूँ जो पाउडर था Gits का, उसको मैं यहाँ पे ओपन कर ले रही हूँ और एक मैंने प्लेट पे इसको निकाल ले रही हूँ। जब मैंने इसे खोला था ना, इतनी प्यारी इसकी फ्रेगरेंस आ रही थी, बिल्कुल वेनिला वेनिला इसकी फ्रेगरेंस आ रही थी, बहुत अच्छा लग रहा था। तो जैसे वो मिल्क पाउडर होता है ना, उसी टाइप की इसकी फ्रेगरेंस आ रही थी वेनिला फ्लेवर की। तो आप देख सकते हैं इस तरीके से प्रोडक्ट अपन को रिसीव होता है, थोड़ा सा पाउडर फॉर्म पे रहता है ये। उसके बाद मैं यहाँ पे ना दूध यहाँ पे यूज़ कर रही हूँ, मिल्क यूज़ कर रही हूँ इसको अच्छे से गूँथने के लिए। जैसे हम आटा गूँथते हैं ना, उसी तरीके से हमें इसे डो बनाना है।
अच्छा, अगर आप चाहें ना तो पानी भी यूज़ कर सकते हैं, लेकिन मैं यहाँ पे मिल्क यूज़ कर रही हूँ। अगर आपके आपको मिल्क यूज़ नहीं करना तो आप पानी का भी यूज़ कर सकते हैं। तो इसे ना अपन जैसे आटा गूँथते हैं उसी तरीके से इसे गूँथना है। लेकिन गाइस सच बताऊँ, मेरे तो हाथ दुख गए थे इसको गूँथते गूँथते। <laughs> जो बात सच है, मैं देखो आपको ऑनेस्ट रिव्यू ही दूंगी, मैं ऐसा वैसा कुछ भी नहीं बोलूँगी आपको। लेकिन हाँ, इसे तो बहुत थोड़ी सी तो मेहनत लगती है इसको गूँथने में, क्योंकि जैसे ज्वार का आटा होता है ना, बिल्कुल वो फटता जाता है बार बार, उसको जितना भी इकट्ठा कर लो लेकिन वो बार बार अलग हो जाता है, उसी टाइप का ये था। तो मैं इसको जितना भी इकट्ठा करने जा रही थी ये बार बार अलग हो जा रहा था। तो थोड़ी सी मेहनत लगी थी मुझे इसको गूँथने में, क्योंकि आपको जो डो है ना बहुत ही ज़्यादा स्मूथ एंड फाइन करना पड़ता है, इसे खूब अच्छे से मसलना पड़ता है, बहुत तेज़ हाथों से, मतलब टाइट हाथों से इसको गूँथना पड़ता है। उसके बाद जब भी आप देखेंगे जैसे जैसे ये गूँथेंगे ना आप, वैसे वैसे हल्का हल्का जैसे ऑयल होता है ना वो ये छोड़ने लगेगा। और जब भी ऑयल छोड़ने लगे ना उस टाइम पे आपको समझ में आएगा कि हाँ ये जो आटा है वो गुथ चुका है। आप देख सकते हैं बहुत अच्छे से ये बिल्कुल मुलायम सा ना मैंने अच्छे से गूँथ लिया था। और अब हम इसके बनाएंगे छोटी छोटी सी लोई। अच्छा, लोई जो होगी ना वो थोड़ी छोटी ही रखना, क्योंकि जब अब इस अपन इसको फ्राई करते हैं ना तो इसका जो साइज़ है वो बड़ा हो जाता है। उसके बाद फिर जब अपन चाशनी में डालते हैं तो इसका साइज़ और बड़ा हो जाता है। तो जो लोई है उसको आप छोटी ही रखें तो ज़्यादा अच्छा होगा, ज़्यादा बड़ी मत कीजिएगा, क्योंकि मुझसे एक गलती हो गई थी, मैंने इसमें ना पाँच छः लोई जो थी मैंने थोड़ा बड़ी कर दी थी। तो उसके चक्कर में क्या हुआ, जब मैंने उसको चाशनी में डाला ना तो वो उसका साइज़ और भी ज़्यादा बड़ा हो गया था। और जब मैं उसको निकालने के लिए कर रही थी ना तो वो टूट रहा था बार बार। तो इसलिए आप ये गलती प्लीज़ बिल्कुल भी मत कीजिएगा। जो मैंने गलती की है इसलिए मैं आपको पूरा बता भी रही हूँ यहाँ पे मैंने क्या क्या गलती करी है, तो आप वो भी मत कीजिएगा। यहाँ पे देखिए मैंने सारी बॉल्स को बना लिया है। अब हम क्या करेंगे, जो चाशनी हमने बनाई थी आप देख सकते हो कितना प्यारा कलर आया है येलो कलर सैफरॉन डालने से। तो मैंने इसको ना बाउल में एक साइड निकाल लिया था क्योंकि मुझे आप लोगों को दिखाना भी था। यहाँ पे मैंने तेल कढ़ाई में गरम कर लिया है और हम जितने भी बॉल्स हैं ना इन्हें एक एक करके डालेंगे। थोड़ा सा केयरफुली डालना, क्योंकि एकदम से आप डालोगे ना तो छींटा ऊपर ही आता है इसका। तो जितनी भी बॉल्स हमने प्रिपेयर की थी वो सारी बॉल्स हम इस पर डाल देंगे। और एक चीज़ का ध्यान रखना, ये जो बॉल्स हैं ना ये बहुत जल्दी लाल होना स्टार्ट हो जाती हैं। तो जो गैस का फ्लेम है उसको बिल्कुल मतलब आप सिम पे रखना, ज़्यादा सिम पे नहीं पर मीडियम पे रखना, ताकि अगर ये ऊपर से क्या से होगा, जैसे आप डालेंगे ना तो ये देखो आप साइड से ये बिल्कुल रेड होना स्टार्ट हो गई हैं, तो ये ऊपर से तो पक जाएंगी लेकिन फिर ये अंदर से नहीं पकेंगी। इसलिए आपको ना जो गैस का फ्लेम है वो कम ही रखना। एक एक करके मैंने यहाँ पे डाल दिया है। अब इसको अपन को अल्टी पल्टी करके आराम से इसको सेक लेना है। अच्छा, एक चीज़ का ध्यान रखना, इसको ना थोड़ा सा धीमे आंच मतलब
हल्के हाथ से सेकना, क्योंकि ये ना बहुत जल्दी टूट जाते हैं, बहुत सॉफ्ट होते हैं ना, तो इसे बिल्कुल हल्के हाथ से आप सेकना। और इसे तब तक आपको सेकना है जब तक इसका जो कलर है वो गोल्डन ब्राउन नहीं हो जाता।
gulab jamun एक ऐसी डिश है जिसे कौन नहीं खाना पसंद करता, हर किसी को gulab jamun बहुत ज़्यादा पसंद है। और प्लीज़ आप मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना कि आपको कितना पसंद है। मेरे घर वालों को तो बहुत ज़्यादा पसंद है gulab jamun खाना। और वैसे भी अभी कोरोना का टाइम है तो आप समझ ही सकते हैं, बाहर से मिठाई लेने से अच्छा है कि हम घर पे थोड़ी सी मेहनत करके ही बना लें, ताकि हमारी जो फैमिली है वो हेल्दी खाए और सेफ़ भी रहे। तो आप देख सकते हैं जितने gulab jamun थे सारे मैंने फ्राई करके रेडी कर लिए हैं और हम इसे अब डाल देंगे चाशनी में और इसे कम से कम हम दो घंटे चाशनी में ही रहने देंगे। आपको चाहिए तो आप फ्रिज पे भी इसको लगा सकते हैं और यहाँ हमारे gulab jamun बन के रेडी हैं। मैं मिलती हूँ मेरे नेक्स्ट वीडियो पे guys, till then take care, bye bye.